अर्विंद केजिवाल ने मनी शिसोधिया पर डाला सारा इल्जाम आम आदमी पाटी में आई दरार तूट गया सालों पुराना याराना शराब घोटाले मामले में केज़िवाल का CBI के सामने बड़ा खुलासा क्या सिसोधिया का नाम लेकर केजरिवाल कर रहे बचने की कोशिश कई महीनों से अर्विन केजरिवाल शिराब घोटाले कान में जेल की हवा खा रहे हैं इसे बीच केजरिवाल जमानत पर कुछ दिनों के लिए बाहर भी आये थे और जेल लोटने से पहले डिली की जंता को एमोशनली अपने तरफ करने की कोशिश की और कहा कि पता नहीं वापस लोटूंगा या नहीं लेकिन जब दुबारा से वापस निकलने का रास्ता दिखने लगा तो केजरिवाल में भी जोश आ गया था लेकिन केजीवाल की किस्मत भी साथ नहीं दे रही और बाहर आने का रास्ता दोबारा से बंद हो गया जिसके बाद ये मामला अब E.D. के अलावा C.B.I. के हाथ में जा पहुँचा इसे बीच केजीवाल की पूछतात से पहले तबियत बिगड़ने लगी और तब ही ये ख़बर सामने आए कि केजीवाल ने C.B.I. के जाच में मनीश सी सोधिया पर सारा इलजाम डाल दिया और मनीश सी सोधिया का नाम लिया है चलिए जानते हैं कि C.B.I. ने इस खुलासे में क्या कुछ कहा है दरसल दिल्ली शराब कार्ड में अर्विन केजीवाल की मुसीबते कम नहीं हुई अर्विन केजीवाल को लेकर C.B.I. ने भरी अदालत में बड़ा दावा कर दिया C.B.I. ने अदालत को बताया कि दिल्ली शराब गोटाले केस में अर्विन केजीवाल ने सारा दोश मनीश सी सोधिया पर डाला है C.B.I. ने कहा कि अर्विन केजीवाल से पूछताच की जरूरत है CBI ने ये दावा किया कि Arvind Kejewal ने कहा है, कि उन्हें आबकारी नीती की कोई जानकारी नहीं थी, 口ض एजेंसी ने बुद्वार को राउच एवेन्यू कोड़ से पाच दिनों की Arvind Kejewal की कष्टडी की मांग की है, CBI ने कहा कि Arvind Kejewal की ज़मानत पर हाई कोट से रोक लगने के बाद ही हमने गिरफतारी की अदायत ने CBI को गिरफतारी का अधार बताने के लिए कहा था इसके जवाब में CBI ने लंबी दलीले भी पेश की है CBI ने कहा है हमें केजरिवाल से हिरासत में पूछताच की जरूरत है वो ये भी नहीं बता रहे कि विजय नायर उनके अधीन काम कर रहे थे उनका कहना है कि वो आतीशी मार लेना और सौरब भरदवाज के अधीन काम कर रहे थे उन्होंने सारा दोश मनी सिसोधिया पर डाल दिया और कहा कि उन्हें आपकारी नीती के बारे में कोई जानकारी नहीं है केजिवाल को लोगसवाद चुनाव के चलते जमानत मिली थी और उस वक्त हमने केजिवाल से पूछताच नहीं की 16 मार्च 2021 को एक शराब कारोबारी से संपर्क किया गया कि केजिवाल शराबनीती को लेकर मिलना चाते हैं CBI के वकील ने कहा कि मैं इस आदालत में पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि केजिवाल की गिरफतारी और रेमान जरूरी है आगे CBI कहता है कि जब हमें जेल में अर्विन केजिवाल से पूछताच की तो वो सहयोग नहीं कर रहे थे इसलिए हमें उनको गिरफतार करना पड़ा और जब हमने पूछा कि क्या आप गोवा गए थे और आपके ठहरने का खर्चा किसने उठाया केजिवाल ने कहा कि उन्हें याद नहीं है CBI दावार करते हुए कहती है कि गोवा में अर्विन केजिवाल ने थेहरने का खर्चा हवाला के जर्य चुकाया हमें सह आरोपियों और डॉक्युमेंट्स के साथ केजिवाल को कंफरंट करना होगा इसी बीच खबर ये भी आई के अर्विन केजिवाल की CBI जाच से पहले तबियत खराब हुई है